नमस्कार शाथियों आप देख रहे हैं जसनात कलासेज और आज हम बात करेंगे B.E.C. 2nd Year के Mathematics के 3rd Paper के बारे में आज हम B.E.C. 2nd Year के Mathematics के 3rd Paper का विश्लेशन करेंगे आपके B.E.C. 2nd Year के 3rd Paper में 2 Books है आपकी अब हम देखते हैं कौन कौन सी दो बुक से उसके बाद में देखते हैं सेप्टर तो दो बुक है उसमें से पहली बुक है आपकी इस्तती विज्ञान की और सेकंड बुक है आपकी गती विज्ञान की तो इस्तती विज्ञान की और गती विज्ञान की ये दो बुक मिला कर आका थर्ड पेपर बनता है तो दोस्तों येसी फेस्ट येर, येसी सेकंड येर, येसी थर्ड येर, तीनों में जो आका थर्ड पेपर है, तीनों में हार्ड है, कठीन है थर्ट पेपर student सोडते हैं या student ये सोचते हैं कि थर्ट पेपर है वो हमारे percentage बनाएगा जैसे कि first और second पेपर पढ़कर student सोचते हैं कि हम पास हो जाएं और थर्ट पेपर में जितने नमबर आते हैं जैसे 15, 20, 30, 40 वो हमारे percentage बनाएगे अब थर्ड पेपर को हटाते हुए फेश्ट और सेकंड पेपर की त्यारी करते हैं थर्ड पेपर थोड़ा सटप है अब थर्ड पेपर में आप जो मत पुन बाते हैं उनका ध्यान रखेंगे तो अच्छे नमर आज सकते हैं बाकि ये पेपर थोड़ा सा टप है, क्योंकि लंबे-λंबे क्यूशन है, और आप देखोगे, जैसे कि आपका थर्ड़ पेपर है, ये शी सेकेडिये का थर्ड़ पेपर, मैंट्स का इस्तती विज्ञान जिसमें से पहली दूसरी तीस्री यूनीट है, और गती विज्ञान म यूनिट का जो नाम है वो आप याद रखें वहाँ से क्यूशन पुशा जाता है दो नंबर का जैसे कि पहली यूनिट है पहली यूनिट में आपके दो सेटर है सेटर फॉर और सेटर फाइप इस्तती विग्यान जेटियस से अनेक समतली बलोग के अंतर गतब एक पिन की साम अवस्ताक को समझाएए और शेकेंड है आपका फाइप नंबर शेटर घर्षण तो घर्षण क्या है घर्षण कौन क्या है गर्षण गुणांक क्या है सिद्धे आपके यूनिट के नाम से क्विशन पूशे जाते हैं तो इसमें पहली यूनिट में मर्दपुन टोपिक है संतली मुलों के निकाय का बल तता बल यूगल में समानयन तेरकोर मितिय पर में उसके वाबने गर्षण गर्षण बल गर्षण कौन गर्षण गुणांक गर्षण गुणांक क्यूशन पूशे जाता है तो इसमें से सबसें मर्दपुन है गर्षण गर्षण कौन गर्षण तो यह से आप दो नुमर पक्के करश रखते हैं तो यह थी फेस्ट अब हम बात करते हैं सेकंड यूनिट में तीन विमाओं में बल यह कई बार पुसा दरता है तीन विमाओं में बल का जो डैरिवेशन है उसको प्रूब कीजिए और शेकंड है आपकी जो नो नंबर शेप् पुसा दाता है इस ताइब संतुलं यह कभी घ्रीशाख का समीकर्ण इसnica में तो यूिनिट के नेम से आपको द ग्री होसली में आ 50 जाएगा संकी आपशाजाएगा इस तो से बाल में यह आपकी जो सेकिन्ड उनियट ती उसके बाद में बाद करते हैं दूर्पर थिप युनिक नंबर थर में भी दो सेप्टर है और उनके नाम से किःट्विशन कुंजाता है कभी तो पुंजाता है कार्व में की पुंजाता है उसके बाल में, सामन्य केटे निरी का नैज ब veya सामन्य समीकरण यहां से पास नबर टाक्योचन समीकरण पुषा प्रदाएगा तो यह मर्दपुन टॉपिक है और यह मर्दपुन क्यूशन है और इसमें कौन-कौन से मर्दपुन बड़े लेवल के वह मैंने आपको पहले एक और वीडियो डाला था उसमें देखिए और इस जो फेश्ट बूक है इसमें फेश्ट सेकेंडर ठर्ड और यह यह आपके कोश्ट में नहीं है यह आपके कोश्ट में नहीं है यह बात की हमने फेश्ट बूक की अब हम बात करेंगे सेकंड बूक का गती विज्ञान की तो दोस्तों अब हम बात करेंगे सेकंड बूक की सेकंड बूक है आपकी गती विज्ञान अब हम गती विज्ञान म जो बात करेंगे तो गती विज्ञान आपकी बूक है सेकेंड उसमें युणीट फौर और उनिटा फाइफ हमचाँ दो युनीट है युनीट फॉर में 2 सेप्टर है और उनिट फइबंभां प्स elba his तो युनीट फॉर में वेग important अे नियान के में पुछा रहता है। उसके बाद मैं जो कोश टॉपिक बता रहा हूं। और ग्यूशन पॉश कthlet कर दो है। इस पर रहेक ये वेग और इस पर रहेक ये ये तर्ण इस पर रही नाय में पुसादाता है झारिवियशन जो और पास में उसता है उसके बारों और बास नमर में इसका derivation उसके बाद में अरिय तवरन और अनुप्रस्त तवरन ये बहुत ही मदपण है इस पर श्रेक्य वेग इस पर श्रेक्य तवरन अभी लांबिक वेग अभी लांबिक तवरन अरिय वेग अरिय तवरन अनुप्रस्त वेग और अनुप्रस्त तवरन य आठ डेरिवेसन है बहुत ही बदपोन है ये आप unit में हकीकत में unit में कौन से कुछन कहां से उठेंगे और कहां से आप अच्छे नमर ला सकते हो ये आपको पता होगा तो आप अच्छे परसेंटेज बना सकते हो नहीं तो आप तो उसमें आपको ज्यादे नमबर नहीं मिलेंगे आप कुछ टॉपिक सोड़ोगे जैसे कि कोई हड़ टॉपिक होंगे या कुछ पड़ोगे कौन-कौन से टॉपिक पड़ोगे यह आपका निर्वर नहीं करता आप वह टॉपिक पड़ते हो जो एक्जाम में आते हैं मुद तहज जो पिछले पास साल के पेपर उठा कर देखोगे कौन-कौन से टॉपिक जो रिपीट हो रहे हैं या कौन से टॉपिक में वह आपके ज्यादा मायने रखते हैं कि आप कितने परसंटेज बनाते हो तो यह आठ टॉपिक है यह बहुत ही बात पॉण है और इनके डेरि के यह बात करने अनवा चौन के शैप्तर के जाते हैं मैंने, से प्रफोड़ की खीड़ बन देख में लूत बबन को परिवासिट किले करनें कितने हैं यहां से पास नमर में क्यूशन 100% आता है मल्क के नियम से तो यह भी आपको करवाँगा उसके बाद इस्तब्दिका दूरी और इस्तब्दिका कौन अपसोर वर्तु गती यहां से दो नमर के क्यूशन पूशे जाते हैं उसके बाद में एक सिकने उत्वादर वर्तिया गोले क अंततल की और गती और एकण वर्त सोड़ने के पचाद कण की परवले में गती यह जो रही वेशन बहुत ही बाद पूर्ण है और इसके जो इंपोड़ेंट टॉपिक है थर्ट पेपर के फैस्ट पेपर के शैकन तीनों पेपर के जो पहले से वीडियो डाले हुए है तो व वीडियो में बात करेंगे बाद के फैस्ट पेपर के बारे में दनेवाए